आज की वीडियो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि आप कहां हो, कहां जा रहे हो और क्यों जा रहे हो आज मैं आपको ब्राउनी वेर के बुग 5 Regrets of Dying से बताऊंगा कि वो कौन से 5 Regrets या अफसोस हैं जो लोग तब करते हैं जब वो अपनी मौत के करीब होते हैं जिनके बचने का कोई चांस नहीं होता तो अपने काम की दोरान आउथर ने पाया कि पेशेंट्स अपनी जिन्दगी की कई बातों पर अफसोस करते हैं उन्हें इसमें एक पैटन दिखा, ज्यादातर लोग 5 तरह के अफसोस करते थे तो चलिए देखते हैं कि क्या है वो 5 रिग्रेट्स जो जादातर लोग अपनी जिन्दगी के आखरी वक्त में करते हैं सबसे कॉम्र रिग्रेट्ट जो लोगों को मरते वक्त होता है वो है I wish, I had the courage to leave a life true to myself, not the life others expected of me काश में अपनी जिन्दगी वैसे जीता या जीती जैसे मैं चाहता था ना की जैसे दूसरे लोग चाहते थे मैंने प्रोफेशन वो चूज नहीं किया जिसके लिए मेरा दिल कहता था मम्मी की मान ली, डैडी की मान ली, रोदो कर आखिर में रिटायर हो गया या हो गई, लेकिन वो नहीं कर सका जिसके लिए मैं पैदा हुआ था लोग सिर्फ इस वज़ा से अपने दिल की नहीं करते कि सोसाइटी क्या कहेगी लोग क्या कहेंगे मेरे कजिन्स डॉक्टर या इंजिनियर बन गए हैं तो मुझे भी डॉक्टर या इंजिनियर ही बनना पड़ेगा अगर मेरा शोग है कि मैं यूट्यूबर बनू अगर मेरा शोग है कि मैं बलॉगर बनू तो मैं नहीं बन सकता क्योंकि मेरी फैमिली और मेरी सोसाइटी इसकी इजाज़त नहीं देती तो जब मरने का वक्त करीब आता है तो इनसान सोचता है कि मैं सारी जिन्दगी वो काम करता रहा जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं था जब मैं सुबा उठता था तो उस काम के लिए मैं खुश नहीं होता था लेकिन मैं पैसे कमाने के लिए मजबूरी में सारी जिन्दगी वो काम करता रहा ये दुनिया का सबसे बड़ा रिग्रेट है जब इनसान मरने वाला होता है लेकिन इस नेवर टू लेट अगर आपको लगता है कि आप वो काम करना पसंद नहीं करते हो जो आप कर रहे हो तो दुनिया में और भी कई रास्ते हैं आप कोशिश करिए कहीं आपको ये रिग्रेट ना रह जाए कि आपने कोशिश नहीं की काश में कोशिश कर लेता तो आप हमेशे अपने दिल की सुनो वो काम करो जो आपको पसंद है वो जिन्दगी जीओ जो आपको पसंद है अगर आप यही सोचते रहोगे कि लोग क्या कहेंगे तो आप ऐसी लाइफ जीते रहोगे जो आपको पसंद नहीं है ये वीडियो देख रहे सारे पेरेंट्स से मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज अपने बच्चों को फोर्स मत करिये कि वो डॉक्टर या इंजीनियर बने या वही पढ़ाई करें जो उनकी कजिन ने की है हर इंसान अलग होता है सबकी कॉलिटीज अलग होती है अगर वो डॉक्टर बन भी गया तो अच्छा डॉक्टर नहीं बनेगा ऐसे डॉक्टर आप देख सकते हो गिरते पढ़ते फैमिली के प्रेशर से डॉक्टर तो बन गए लेकिन उन्हें मजा नहीं आता ये काम करने में डॉक्टर बनने के बाद भी वो मक्खे मार रहे है जबरदस्ती के बने हुए इंजिनियर्स की भी यही कहानी है क्या आप चाहते हो कि आपका बच्चा आखरी टाइम में ये रिग्रेट करे कि काश मैंने अपने पैरेंट्स के बात ना मानी होती दूसरा सबसे बड़ा रिग्रेट ये होता है जब हम मरने वाले होते हैं कि I wish I didn't work so hard काश मैंने इतनी ज़्यादा महनत ना की होती जब आप मरने के करीब होते हैं तब रियलाइज होता है कि आखर मैं इतनी ज़्यादा महनत क्यों करता रहा मैं बस कमाने में लगा रहा फैमिली को टाइम नहीं दे पाया अपने बच्चों का बच्पन नहीं देख पाया मेरे पास अपने बच्चों के साथ खेलने का टाइम नहीं था मैंने अपने आपको भी टाइम नहीं दिया मैं बस दूसरों के लिए काम करता रहा फैमिली आपका इंतिजार करती है और आप घर नहीं आते हो तो सोच ये कैसा लगता होगा उन्हें तीसा रिग्रिट जो हम मरते वक्त करते हैं वो ये है कि I wish I had the courage to express my feelings काश में अपनी feelings express कर पाता हम किसी ना किसी डर की वज़ा से शायद family का डर या शायद society का डर या कोई और वज़ा से अपनी feelings express नहीं कर पाते feelings express करने का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि आप किसी को propose करो feelings express करने का मतलब ये भी है कि आप अपने माबाब को बता सको कि उन्हें कितना प्यार करते हो अपने husband या wife को बता सको कि आप उनसे कितना प्यार करते हो अपने बच्चों को बता सको साइकलोजिकली प्यार को एक्स्प्रेस करने से दो लोगों के प्यार में इजाफा होता है तो हमेशा याद रखिए अगर आप किसी के बारे में अच्छा फील करते हो तो हने बताईए अगर आपको बोलने में शरम आती है तो लिख कर बताईए चौता रिग्रेट जो हम मरते वक्त करते हैं वो यह है कि I wish I had stayed in touch with my friends काश में अपने दोस्तों के कॉंटेक्ट में रहा होता हम अपनी जिन्दगी में इतने बीजी हो जाते हैं कि दोस्तों को भूल जाते हैं वो दोस्त जो आपके सुक दुक में काम आते हैं वो दोस्त जो आपकी मदद करते हैं वो दोस्त जो आपको शायद आपकी फैमिली से भी जादा जानते हैं वो दोस्त जिनके साथ आपने काफी वक्त गुजारा होता है So always keep in mind भले ही आपकी शादी हो गई हो उसके घर जाईए और उससे मिलिए और आपको ज़रूर खुशी मिलेगी पांचवा रिग्रेट जो हम मरते वक्त करते हैं वो यह है कि I wish I had let myself be happier काश मैंने अपने आपको खुश रहने दिया होता यह बात याद रखिए कि कोई बहार से आपको खुशी नहीं दे सकता कि यह ल आपको एक हेलिकॉप्टर से उठा कर पीक पर छोड़ दिया जाता है तो क्या आपको खुशी मिलेगी फिर कैसी खुशी मज़ा ही क्या या मौन्टेन क्लैमिंग का पीक पर खुशी नहीं है और खुशी बिना किसी गोल के पहाड के आसपास भटकने में भी नहीं है खुशी तो है उस experience में जो आपको पहाड चड़ने के दोरान मिलता है यानि खुशी है उस काम में जो आपको आपके ड्रीम की तरफ आगे बढ़ाता है अगर आपको कोई लगल नहीं है तो ड्रीम देखो इस रिग्रेट का सॉलूशन पहले बताए गए चार रिड्रेट में मिलता है रिग्रेट नमबर वन वह काम करो जो आपको अच्छा लगता है आपको खुशी मिलेगी रिग्रेट नमबर तू अपने लोगों को टाइम दो आपको खुशी म मिलेगी लाइफ का हर मुवमेंट इंजॉय करो खुशी मिलेगी उमीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आप खुद के बारे में जरा सोचोगे इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ अपनी फैमिली के साथ